दोस्तो बिल्कुल 100% पर्मानेंट गावर्मेंट टीचर्स रिक्रूट्मेंट आई है पीजीटी टीजीटी के सभी सब्जेक्ट्स इसमें शामिल है उसी के साथ साथ प्राइमरी टीचर्स है फिजीकल एजुकेशन टीचर्स की भी यहाँ वेकेंसिया है सेंटर युनिवर्स्टी में यह वेकेंसिया है और स्कूल टीचर्स की रिक्रूट्मेंट है पेश केल पीजीटी को मिलेगा सेंट 4600 से 1,690,000 टीजीटी के लिए होगा 4,900 से 1,42,400 और पी आलटी के लिए 35,400 से 1,12,400 अजी दोस्तों बिल्कुल 100% पर्मानेट गवर्मेंट टीचर्स रिक्रूट्मेंट है सभी विशों के लिए सारे जानकारे इनके ओफिशल डिटेल्ड नोटिफिकेशन के माध्यम से इस वीडियो में मैं आपको प्रवाइड कराने जा रहा हूँ आप विडियो को शुरू से लेके आखिल तक जरूर से जरूर देखें और All Over India लेवल से गवर्मेंट टीचर्स रिक्रूट्मेंट से जुड़ी लेटर्स टप्टेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर ले तो छीक है दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो बाकि Central University की तरफ से रिक्रूट्मेंट है तो All Over India चाहें आप किसी भी राज्य है कि अंदर शासित प्रदेश की निवासी हो इन पदों के लिए ओनलाइन आविदन कर सकते हो ये देखे दोस्तों पदों का विपरण ये PZT की वेकेंस यहां सभी सब्जक्ट इसमें शामिल है ये देखिए PZT की है और ये TZT की वेकेंस यहां है TZT में सभी सब्जक्ट है और उसी के वसासा TZT Agriculture है TZT Computer है TZT में Social Science की है TZT Physical Education की है Primary Teachers के भी यहां Recruitment आई हुई है Primary Teachers Arts की Recruitment भी यहां आई हुई है Primary Teachers Games की है Primary Teacher Computer की भी Recruitment यहां आई हुई है और ये Recruitment है दोस्तों ये Recruitment मैं अभी आपको बता देता हूँ ये आ रही है अलीगड मुसलिम विशेविधालय की तरफ से राश्ची मुल्यंकन और परधैन परिशद्वारमान्यता प्राप्त ए प्लस केंद्रिय विशेविधालय है हंजी दोस्तों Central University है अलीगड मुसलिम University AMU की यहां बात हो रही है एक Grade Central University की तरफ से Teachers Recruitment का Advertisement No. 1.2023 जारी किया गया है 4 February 2013 इसको Notification जारी किया गया था और 4 February 2013 को ही इस Recruitment से जुड़ा हुआ विडियो में आपके लिए लेके आया था तो दोस्तों उस समय अगर आपने वो विडियो नहीं देखा था तो इस विडियो को आप एक Reminder काल मान सकते हैं अब भी आपके पास मौका है इस बड़ी सरकारी सिक्षक भरती के लिए उनलाइन आविदन करने का हांजी दोस्तों आज 4 मार्च 2023 है 6 मार्च 2023 रातरी 11 बज कर और 69 मिनट तक इन पदों के लिए आप ओनलाइन आविदन कर सकते हो ओनलाइन आविदन करने के बाद आपको प्रिंट आउट निकालना है अप्लिकेशन फोर्म का और वो हार्ड को भी आपको 21 मार्च 2023 शाम 5 मुझे तक इनिवस्टी में हर हाल में भेज देनी है कहां भेजनी है एड्रस वेगरा डिटेल्ड नोटिफिकेशन में नीचे दिया गया है ये डिटेल्ड नोटिफिकेशन ये वीडियो अप्लोड होते ही मैं टेलिग्राम चैनल पे अप्लोड कर दूगा और अपने टेलिग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क स्कूल के लिए हैं, commerce की वेकेंसियां तीन स्कूल के लिएảo economics की सिरफ एक स्कूल के लिए Caesar Politics में इंगलिश की वेकेंसियां 5 स्कूल के लिए है और यह नमपरों पॉस्ट यहां आगे दिया गया है यह आप देख सकते हैं सभी सबज़क्ट हैं दोस्तों कोई सबज़क्ट बचा हुआ नहीं है सभी के वेकेंसिया याप ये सकेल में आपको बता चुका हूँ क्वालिफिकेशन कंसर्ण सबज़क्ट में master's degree आपके पास होनी चाहिए और कंसर्ण सबज़क्ट ये देखे दोस्तों ये होई है पेस्केल मैं आपको बता चुका हूँ इनके लिए बैचलर्स जिगरिप चार्ज परतिशत अंकों के साथ concern subject में और ये concern subject दिये गए हैं दोस्तों ये आप concern subject यहां से देख सकते हैं उसी के साथ साथ beard आपने कर रखी हो और उसी के साथ सीटेट या यूपीटेट आपका clear होना आउशक है अंजी दोस्तों सीटेट अगर आप clear नहीं है यूपीटेट clear है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं और यूपीटेट नहीं है सीटेट clear है तो भी आप इनके लिए online आवेदन कर सकते हैं टीजीटी अगरिकल्चर की भी है, टीजीटी कंप्यूटर की भी है, टीजीटी सुनी थियलोजी की है, टीजीटी सोसल स्टेडीज की भी रिक्रूटमेंट है, टीजीटी फिजीकल है, एजुकेशन टीचर की भी चार वेकेंसियां अलग-लग स्कूलों के लिए इनके लिए बीपेड आपने कर रखी हो, हिंदी, इंगलिश और उर्दू लेंग्वेज में प्रोफेशनसी आपके होनी चाहिए, पर यह डिजाइरेबल है, अपर यह देख सकते हैं, प्राइमरी के लिए और टीजीटी के लिए जो अपर एज लिमिट है, वो 35 साल है, और जहां तक बात प्राइज लिमिट में आपको नहीं बताई है, वो भी मैं अभी आपको बता देता हूँ, प्राइज लिमिट 40 साल है, यह देखे दोस्तों इस प्रकार से आपको अपर एज लिमिट में चूट मिलेगी, पूरी ये लिस्ट दी गई है, किसे कितने चूट दी जाएगी, exempted from payment of prescribed processing fees in case they upload the authentic disability certificate पतलब PWDs के लिए कोई application fees नहीं लगेगी आपको अपनी application online भरनी है उसके बाद उसका printout निकालना है यह survey document के साथ में आपको लगाने है और आपको भेज़ देनी है selection committee section non-teaching registrar's office अलेगड मुसलिब उनिवस्टी अलेगड 2-0-0-0-2 उत्रप्रदेस इंडिया यहां पे भीज़ देनी है तो ठीक है दोस्तों में में सारी जानकारे इस recruitment से जुड़ी हुई आपको वीडियो के माधिन से प्रवाइड कराए गई वीडियो त्या लगा तो लाइक और शेयर करें तो ठीक है आज अभी के लिए तना ही फिर मिलतें किसी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार